पहला क्वेश्चन है, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह बाहर की ओर झुकता है, अंदर की ओर झुकता है, आगे की ओर झुकता है, बिल्कुल नहीं झुकता है। तो इसका सही आंसर होगा अंदर की ओर झुकता है। अगला प्रश्न है, जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है। गतिज ऊर्जा, विखंडन ऊर्जा, संचित ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा। तो इसका सही आंसर होगा स्थितिज ऊर्जा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि ऊर्जा का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश किया जा सकता है? तो पहला है ऊर्जा संरक्षण का नियम, परासरण का नियम, द्रव्यमान संरक्षण का नियम या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऊर्जा संरक्षण का नियम। अगला प्रश्न है, कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने आयतन के बराबर, पृष्ठ भाग के बराबर, घनत्व के बराबर, भार के बराबर। तो इसका सही आंसर होगा आयतन के बराबर। यानी अगर आयतन के बराबर पानी हटाती है तो वो डूब जाएगी, और अगर पृष्ठ भाग के बराबर हटाएगी तो नहीं डूबेगा, घनत्व के बराबर हटाएगा तो नहीं डूबेगा, और भार के बराबर यदि हटाएगा तो वो नहीं डूबेगा। अगला प्रश्न है, द्रव के आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है। ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर, ठोस के भार पर, ठोस के द्रव्यमान पर या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ठोस द्वारा हटाए गए द्रव्य की मात्रा पर। अगला प्रश्न है, लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है क्योंकि तेल बहुत हल्का होता है, कैपिलरी क्रिया के कारण, सतह तनाव घटने के कारण या तेल वाष्पशील है। तो इसका सही आंसर होगा कैपिलरी क्रिया के कारण। अगला प्रश्न है, मच्छर का पानी के ऊपर तैरने का कारण है पृष्ठ तनाव, आसंजन, ससंजन या केशिकत्व। तो इसका सही आंसर है पृष्ठ तनाव। पानी से निकलने पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण है घर्षण, पृष्ठ तनाव, प्रत्यास्थता या श्यानता। तो इसका सही आंसर होगा पृष्ठ तनाव। अगला प्रश्न है, द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण है श्यानता, अल्पभार, पृष्ठ तनाव या वायुमंडलीय दाब। तो इसका सही आंसर होगा पृष्ठ तनाव।
यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय घटता है, चार गुना हो जाता है, एक चौथाई हो जाता है या दुगुना होता है। तो इसका सही आंसर होगा दुगुना होता है। अगला प्रश्न है, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है, यानी किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अपकेंद्रन, विसरण, अपकेंद्रन या अपोहन? तो इसका सही आंसर होगा अपकेंद्रन। अगला प्रश्न है, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है। जब लिफ्ट जा रही है त्वरण के साथ ऊपर, समान गति से नीचे, समान गति के साथ ऊपर या त्वरण के साथ नीचे। तो इसका सही आंसर होगा त्वरण के साथ नीचे। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? पास्कल का सिद्धांत, आर्किमिडीज का सिद्धांत, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत या इसमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा आर्किमिडीज का सिद्धांत। पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तब पानी का स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बढ़ेगा, कम होगा, पहले बढ़ेगा फिर कम होगा, उतना ही रहेगा या इसमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा उतना ही रहेगा। भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा अधिक लंबा, वही रहेगा, गोलाकार या अधिक छोटा? तो इसका सही आंसर है वही रहेगा। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी, का भार घट जाएगा या भार बढ़ जाएगा या ऊर्जा कम हो जाएगा। तो इसका सही आंसर होगा उसकी जो चाल है वो बढ़ जाएगी, अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। जब जल ऊंचाई से गिरता है तो ताप घट जाता है, बढ़ जाता है, न घटता है न बढ़ता है या इसमें से कोई नहीं। तो इसकी सही, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है, चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? समुद्र तट पर, शिमला में, माउंट एवरेस्ट पर और समुद्र की गहराई में। तो याद रखिए सबसे ज्यादा ऊंचाई पर जो है ज्यादा समय लगेगा, इसलिए इसका सही आंसर होगा माउंट एवरेस्ट। वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है कहा जाता है हिमांक, त्रिक बिंदु, क्रांतिक ताप या क्वथनांक। तो उसको जो कहा जाता है वो त्रिक बिंदु कहा जाता है।
किसी द्रव का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान बढ़ेगा, अपरिवर्तित रहेगा, तेजी से बढ़ेगा या घटेगा? तो इसका सही आंसर होगा घटेगा, यानी तापमान घटेगा। निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है पनडुब्बी नोदन में, अतिचालकता विषयक अनुसंधान में, रॉकेट प्रौद्योगिकी में या तुषार मुक्त प्रसित्रों में। तो इसका सही आंसर होगा रॉकेट प्रौद्योगिकी में। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, हीलियम या धूलकण। तो इसका सही आंसर होगा धूलकण। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है विवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, परावर्तन के कारण या अपवर्तन के कारण। तो आकाश का जो रंग नीला होता है वो प्रकीर्णन के कारण होता है। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष में कितना रंग दिखता है? सात, दस, बारह या पांच? तो इसका सही आंसर होगा सात रंग। मृग तृष्णा बनने का कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, अपवर्तन, परावर्तन या विसरण। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है जल से कांच में, वायु से जल में, हीरे से कांच में या वायु से कांच में। तो इसका सही आंसर होगा हीरे से कांच में। किस गुणधर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डुबाई गई छड़ी मुड़ी हुई प्रतीत होती है? प्रकीर्णन, उत्प्लावन, अपवर्तन या परावर्तन। तो इसका सही आंसर होगा अपवर्तन। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? गैलीलियो, माइकलसन, रोमर या न्यूटन? तो इसको सबसे पहले ज्ञात किया था रोमर ने। प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश तरंगे हैं, तरंग के समान, तरंग एवं कण के समान नहीं, तरंग एवं कण के समान दोनों या कण के समान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तरंग एवं कण के समान, यानी प्रकाश के ध्रुवण की घटना जो होती है वो तरंग एवं कण दोनों के समान होता है, व्यवहार करती है। अगला प्रश्न है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है हीरे में, कांच में, पानी में या निर्वात में? तो इसका सही आंसर होगा निर्वात में। अगला प्रश्न है, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति बढ़ती है, सहसा गिर जाती है, वैसे ही रहती है, घटती है। तो इसका सही आंसर होगा वैसे ही रहती है, यानी तापमान बढ़ेगा लेकिन प्रकाश का वेग जो है वही रहेगा। अगला प्रश्न है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? वर्णमंडल, किरीट, प्रभामंडल या कोई भाग नहीं? तो इसका सही आंसर होगा किरीट।
प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ, उपयुक्त दोनों या इसमें से कोई नहीं? तो ये अनुप्रस्थ तरंग होता है। अगला प्रश्न है, डेसिबल होता है एक संगीत नोट, एक ध्वनि स्तर का मापन, एक संगीत यंत्र या इसमें से कोई नहीं? तो डेसिबल एक ध्वनि स्तर मापन होता है, ध्वनि का मात्रक होता है। आगे, सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, नौ संचालकों द्वारा, इंजीनियरों द्वारा या डॉक्टर द्वारा। तो सोनार का जो प्रयोग किया जाता है वो तो ये होगा नौ संचालकों द्वारा। अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक वही रहता है, बढ़ जाता है, घट जाता है या कोई संबंध नहीं है। तो अशुद्धि के कारण द्रव का जो क्वथनांक होगा वो बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है, कमरे को ठंडा किया जा सकता है रसोई गैस से, ठोस को पिघालने से या संपीड़ित गैस को छोड़ने से या पानी के बहने से। तो इसका सही आंसर होगा संपीड़ित गैस को छोड़ने से। अगला प्रश्न है, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? ऊर्जा संरक्षण, ताप संरक्षण, कार्य संरक्षण या इसमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही आंसर होगा ऊर्जा संरक्षण। हीरा चमकदार दिखाई देता है अपवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, परावर्तन के कारण या सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण। तो इसका सही आंसर होगा सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण या पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा धातु चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता है? लोहा, कोबाल्ट, निकिल या विस्मित? तो इसका सही आंसर होगा विस्मत। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है वेबर, टेस्ला, गोस या इसमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा वेबर। गैस इंजन की खोज किसने की? डीजल जो है चार्ल्स या डेमलर या डेवी। तो गैस इंजन का जो खोज किया था वो डेमलर ने किया था। अगला प्रश्न है, परमाणु बम का विकास किसने किया? वार्नर वॉन ब्राउन ने, J Robert Oppenheimer, Samuel Cohen या एडवर्ड टेलर? तो इसका सही आंसर होगा जो है जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर। अगला प्रश्न है, प्रेक्ष पात्र का विकास किसने किया? Wernher von Braun, J Robert Oppenheimer, Edward Teller या सैमुअल कोहेन? तो इसका सही आंसर होगा एडवर्ड टेलर। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया? J Robert Oppenheimer, Edward Teller, Samuel Cohen या वर्नर वॉन ब्राउन ने? तो इसका सही आंसर होगा एडवर्ड टेलर। अगला प्रश्न है, लेजर का आविष्कार किसने किया था? सर फ्रैंक हिटल या सेमूर क्रे, फ्रेड मेरिसन या टी एच मेमन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा टी एच मेमन।
मायोपिया से तात्पर्य है निकट दृष्टि दोष, वर्णांधता, दूर दृष्टि दोष या इसमें से कोई नहीं। तो मायोपिया से जो संबंध है वह है निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष। अगला प्रश्न है, कैमरे में किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है? उत्तल लेंस, वर्तुलाकार लेंस, समान मोटाई का या अवतल लेंस। तो कैमरे में जो प्रयुक्त होता है वो होता है उत्तल लेंस। अगला प्रश्न है, कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था एस चंद्रशेखर ने, हरगोविंद खुराना ने या एच जे भाभा ने या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एस चंद्रशेखर। अगला क्वेश्चन है, उष्मा का सबसे अच्छा चालक है चांदी, सोना, तांबा, एल्यूमिनियम। तो इसका सही आंसर चांदी। निम्नलिखित में से किसकी ऊष्माधारिता अधिक है? बेंजीन, जल, स्वर्ण का टुकड़ा, लोहे का टुकड़ा। तो इसका सही आंसर जल। निम्नलिखित में से किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होता है? भाप, गर्म हवा, सूर्य की किरणें, ये सभी। तो इसका सही आंसर होगा भाप। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें सर्वोच्च विशिष्ट उष्मा का मान होता है? तांबा, सीसा, जल, कांच। तो इसका सही आंसर जल। उष्मा का सबसे अच्छा चालक है चांदी, तांबा, सोना, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर चांदी। आणविक संघटन के द्वारा उष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? संवहन, विकिरण, चालन, प्रकीर्णन। संवहन। निम्नलिखित द्रवों में कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? ईथर, बेंजीन, पारा, पानी। सही आंसर पारा। ठोस से द्रव में पदार्थ के अवस्था परिवर्तन को कहते हैं वाष्पन, गलन, क्वथन, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर गलन। ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन, वाष्पीकरण, पिघलना, इसमें से कोई नहीं। ऊर्ध्वपातन। किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? संघनन, हिमीकरण, वाष्पीकरण, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर वाष्पीकरण। ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से संरक्षित होता है संवेग, ऊर्जा, ऊर्जा और संवेग दोनों, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ऊर्जा।
यदि किसी स्थान के तापमान में सहसा वृद्धि होती है तो आपेक्षिक आर्द्रता क्या होती है? बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है या घटती बढ़ती है? तो इसका सही आंसर घटती है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है अनुदैर्ध्य, अप्रगामी, अनुप्रस्थ, विद्युत चुंबकीय। तो इसका सही आंसर अनुदैर्ध्य। ध्वनि की चाल अधिकतम होती है जल में, वायु में, निर्वात में, इस्पात में। तो इसका सही आंसर इस्पात में। कौन सी प्रक्रिया प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती? ध्रुवण, अपवर्तन, विवर्तन, परावर्तन। परावर्तन। ध्वनि तरंगें किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? विवर्तन, अपवर्तन, परावर्तन, इनमें से कोई नहीं। तो परावर्तन। रेडियो का समस्वरण स्टेशन उदाहरण है अनुनाद, अपवर्तन, व्यतिकरण, परावर्तन। अनुनाद। डॉपलर प्रभाव संबंधित है मुद्रा प्रचलन, मनोविज्ञान, ध्वनि, जनसंख्या। तो ध्वनि, डॉपलर प्रभाव ध्वनि से संबंधित है। कौन सी तरंगें शून्य से संचरण नहीं कर सकती? उष्मा, ध्वनि, प्रकाश, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ध्वनि। ध्वनि नहीं गुजर सकती है वायु से, निर्वात से, स्टील से, जल से। निर्वात से। सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न करता है बाघ, गोरिल्ला, बंदर, चिंपैंजी। बाघ। ध्वनि का वेग अधिकतम होता है लोहा में, वायु में, जल में, पारा में। लोहा में। जब ध्वनि तरंग चलती है तो वे अपने साथ क्या ले जाती है? द्रव्यमान, ध्वनि, ऊर्जा, इसमें से कोई नहीं। ऊर्जा। जब प्रकाश के लाल, हरा व नीला रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग होता है काला, श्याम, सफेद, मैजेंटा। तो इसका सही आंसर सफेद। कैमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोग में लाया जाता है? उत्तल, वर्तुलाकार, समान मोटाई का, अवतल। तो इसका सही आंसर उत्तल लेंस।
नेत्रदान में दाता के आंख के किस हिस्से को प्रत्यारोपित किया जाता है? लेंस, कॉर्निया, पूरी आंख, रेटिना, कॉर्निया। मनुष्य के आंख में प्रकाश तरंगें किस स्थान पर स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होता है? नेत्र तारा में, रेटिना से, लेंस से, कॉर्निया से। तो इसका सही आंसर होगा रेटिना से। मायोपिया से क्या तात्पर्य है? निकट दृष्टि दोष, वर्णांधता, दूरदृष्टि दोष, इसमें से कोई नहीं। निकट दृष्टि दोष। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? एडिसन ने, गुटेनबर्ग ने, गैलीलियो ने, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर गुटेनबर्ग। पानी से भरे तालाब की गहराई किस कारण कम दिखाई देती है? अपवर्तन, परावर्तन, विवर्तन, इसमें से कोई नहीं। अपवर्तन। साबुन के बुलबुले के चमकीले रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होते हैं? प्रकीर्णन, विक्षेपण, विवर्तन, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा प्रकीर्णन। निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है? नीली प्रकाश, लाल प्रकाश, पीला प्रकाश, हरा प्रकाश। तो इसका सही आंसर नीला प्रकाश। निम्नलिखित प्रक्रमों में से किस एक के साथ पद सी एम वाई के संबंधित है? Offset printing, voting machine, railway संकेतन, इसमें से कोई नहीं। Offset printing. जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? उत्तल लेंस, अवतल लेंस, उत्तल दर्पण और आगे है अवतल दर्पण। तो इसका सही आंसर होगा अवतल लेंस। अगला प्रश्न है, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है? वायु, जल, कांच, निर्वात। तो इसका सही आंसर होगा कांच। किसी तारे के रंग से तारे का क्या पता चलता है? तारे का दूरी, तारे का ताप, तारे का भार, तारे का आकार। तो जो है ये तारे का ताप पता चलता है। निम्नलिखित तिथियों में से किसमें दोपहर को आपकी छाया सबसे छोटी होती है? 12 अप्रैल, 2 मार्च, 18 मार्च, 21 जून। 21 जून।
पीले रंग का पूरक रंग है नारंगी, लाल, नीला, हरा, नीला। पानी के ऊपर तेल परत का चमकना उदाहरण है व्यतिकरण का, प्रकीर्णन का, अपवर्तन का, इसमें से कोई नहीं। व्यतिकरण का। तरन ताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका क्या कारण है? प्रकीर्णन, व्यतिकरण, अपवर्तन, प्रकाश। तो इसका सही आंसर है अपवर्तन। बाह्य अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देगा काला, लाल, सफेद, नीला, काला। अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का उपयोग करना चाहिए? अवतल लेंस, उत्तल लेंस, सिलेंडरी लेंस, द्विफोकल लेंस। तो इसका सही आंसर सिलेंडरी लेंस। एक प्रिज्म से गुजरने पर जो प्रकाश सबसे अधिक अपवर्तित होता है वह है हरा, बैंगनी, लाल, नारंगी। तो इसका सही आंसर बैंगनी। वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, पोजिट्रॉन। तो इसका सही आंसर इलेक्ट्रॉन। अतिचालक का लक्षण है उच्च पारगम्यता, अनंत पारगम्यता, शून्य पारगम्यता, निम्न पारगम्यता। तो इसका सही आंसर उच्च पारगम्यता। शुष्क सेल है प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, तृतीयक सेल, इसमें से कोई नहीं। तो शुष्क सेल जो है वो प्राथमिक सेल होता है। तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? Lord Lister, Benjamin Franklin, Graham Bell, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर बेंजामिन फ्रैंकलिन। विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? लोहा, यूरेनियम, तांबा, ये सभी। तो इसका सही आंसर यूरेनियम। अगला जो प्रश्न है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति है डायनेमो, विद्युत मोटर, ट्रांसफार्मर, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा विद्युत मोटर।